Hello दोस्तों आज हम Class liby , Physics का 1st चप्टर का next पूपए केर रहे हैं अध्यारवपण को सिधांथ अध्यारवपण को सिधांथ क्याता है कि बहुल आवेश हों बहुल मतलब.... बहुससे आवेश हों कि किसी निकाए में किसी एक आवेश पर लगने वाला परिणामी विदुद पर्व निकाइमे स्थित अन्य आविश द्वारा उस आविश पर लगने वाले विदुद पर्वों के सदिश योग के बराबर होता है तो इसे हम समझते हैं कि क्या कहा रहा है यह तो इसकी परिवाशा है हमने माना कि एक आवश है Ajish का it and Q 1 है इससे कुछ दूरी पर हमने अलग अलग अवश ल Indiana का यहां पर एक दूसरा आविश है Q 2 यहां पर एक दूसरा आविश है Q 3 इसी परकर अन्य आविश हैं और यहां पर हम एक 91 अवेश ले देते हैं जिसका हम मान Q1 मानते हैं तो हम कहते हैं कि Q1 पर Q2 भी कुछ बल लगाएगा Q3 भी भी बल लगाएगा और QN इसी परकार बहुत सारी आवेश हों तो यह सभी अलग आवेश Q1 पर अपने अपने बल आरुपित करेंगे तो Q1 पर जो परिणामी बल होगा वहाँ इन सब द्वारा आरुपित बलों के सदिश योग के बराबर होगा तो इसको कैसे ग्याद करेंगे माल लेते हैं Q2 के द्वारा Q1 पर जो बल लग रहा है उसकी दिशा यह है अब जब हमने कुलाम के दियम में उसका सदिश वो पढ़ा था तो उससे में आपको ध्यान होगा कि हम जो बल होता है मारा F इसका नाम करण कुछ इस परकार से करते हैं कि पहले देखते हैं पहले न इसी परकार Q3 भी इस पर बल लगाएगा तो Q3 बल लगाएगा तो उसकी देखा यह होगी अलगने वाले बल की दिशा इस परकार से होगी इस बल का भी हम नाम करण लिख रहेते हैं F क्योंकि बन पर लग रहा है तो यहां लिखेंगे 1 किसके दौरह लग रहा है Q3 के दौरह लग रहा है इसलिए यहोग है F1 3 इसनी परकार एनवा अविश पर बल लगा रहा है और इन दोनों को मिलाने माले रिखा के अनुदिश ही इसने बल लगीगा इस परकार से तो बल रजयोक का जो नाम होगा वोगा F 1 होगा किसके द्वारा लग रहा है N के द्वारा लग रहा है इसलिए यहाँ पर रहेगा 1 N क्योंकि सारे बल सदिश राश्या हैं इसलिए इनको सदिश से निरुपित कर दें तो हम लिखेंगे बल जयोका F वह बराबर होका F12 Q2 अविश के द्वारा लगने वाला F12 प्लस F13 Q3 अविश के द्वारा लगने वाला F13 प्लस डॉन्ट और डॉट N अविश के द्वारा लगने वाला बल यहनकि F1 L अब हम इनके मान निकालेंगे कि F12 का मान क्या होगा F12 सहिश मान होगा हम जानते हैं कि दो आविशो के बीच में लगने वाले बल का जो मान होता है उक उलाम के नीम से आता है 1 upon 4 pi epsilon 0 पहरा बल था Q1 दूसरा बल था Q2 बटे इन दोनों के बीच की दोरी तो देखें बीच की दूरी Q2 से Q1 के बीच की दूरी हम मान लेते हैं यह है R21 और यह जो इसका सदिश रूप लिया जाए जो इस थापन वेक्टर होता है तो इसको हम वेक्टर R21 से भी प्रदेशिक कर सकते हैं इसका आर्थ है कि बीच की दूरी तो होगी R21 यह तो इसका अधिश रूप होगे जनकी परिमान तो इसका स्क्वार आ जाएगा R21 का स्क्वार साथ में क्योंकि F12 एक सदिश राशी है तो हमें बताना पड़ाईगा इसकी दिशा क्या होगी तो इसकी दिशा Q2 से Q1 की तरफ है इसलिए R का मान 2 से 1 की तरफ आएगा यानि कि हम लेके लेंगे यह R21 इसके पर क्याप लगाने का अर्थ यह है कि यहां हमारे सदिश को बताता है सदिश की दिशा बताता है तो आप देखे 2 से 1 की दिशा यह वाली दिशा है F12 की भी दिशा यही वाली है यह इसके रिखा को मेरा है यह एक ही दिशा भी जाता है ठीक इसे प्रकार से F13 का मान निकाल है यह जाएगा 1 अपॉन फॉर पाई अपसारन जीरो Q1 Q3 अपॉन यहां पर आजएगा R31 का स्क्वेर 3 से 1 की दूरी और वेक्टर की फॉर्म में R31 इस तरीके से लिख सकते हैं साथ में इसके दिशा को निकित करेंगे R31 बिल्कुन उपर वाले की तरह इसी परकार F पर लगने वाला N में हमेश के द्वारा लगने वाला वाल तो यह F1 N बराबर होगा हमारा 1 अपॉर पाई अपसालन जीरो Q1 QN अपॉर आर N1 का स्क्वेर और साथ में दिशा आएगी N से एक की दरब तो यह विक्टर RN 1 को प्रदिशित करेगा तो यह हमें पता चल गया तो हमें तो निकालना है परिणामी F का मान निकालना है तो परिणामी F बराबर हो जाएगा F12 कमान लखेंगे F12 कमान 1 अपॉर पाई अपसालन जीरो Q1 Q2 अपॉर R21 का स्क्वेर इंट विक्टर R21 प्लस F13 कमान वो इस समीक्राण से लिखेंगे 1 अपॉर पाई F70 U1 U3 अपॉर R31 का स्क्वेर इंट विक्टर R31 यूनित विक्टर जैनी के एक आपक विक्टर प्लस डॉट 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 अन्य अविश्व के द्वारा साथ में N वे अविश्व के द्वारा लगने वाला बाल 1 अपॉर 570 Q1 Qn अपॉर R N1 का स्क्वेर इंट विक्टर Rn1 ये हमारा परिणामे बल लगेगा योकि Q1 अविश्व पर लगेगा अन्य अविश्व के द्वारा है हमारा नेक्स टॉपिक है वैदुद बल तथा गुरुत अकर्ष्ण बल में अंतर हमने यहाँ पर पड़ा था कि कुलाम का नियम वैदुद बल को बताता है और उस बल का हमारा पास जो सुत्र आये था वह आये था F is equal to 1 upon 4 phi epsilon 0 Q1 Q2 गटे R square जिसके अनुसा लगने वारा बल बराबर होता है capital Z M1 M2 गटे R square तो इन्हें समानता तो यह है कि यहाँ दोनों के दोनों वर्ग व्यतकर्म के नियम है अर्था दूरी के साथ जैसे जैसे दूरी बढ़ती है वैसे वैसे यहाँ बल तेजी से घठते हैं तो दूसरी बात यहाँ बल आवेशो के बीच में लगता है यहाँ बल द्रवेमानों के बीच में लगता है तो हम कहते हैं यहाँ बल आवेशो के बीच लगता है जबकि यहाँ बल सभी द्रवेमान वाले पिंडो के बिच यायly youtube अन्य इतरे आफरे लगरुदध गूजित्गां कले करता है। क鬼 याग। अर्पकार का अपर साइक अर्फ चनुटाक। मालकिए अरे अर्फ वियाओjekt यहां सब्सक्रीरिबश्ट कर सकते हुए क्योंकि वेदुद बर दो परकार के होते हैं आकर्शन तथा प्रतिगर्शन बर इससे विए भी पता चालता है कि आवेश दो परकार के होते हैं और गुर्ता प्रशनवार क्योंकि वो द्रेमान पिल्लों के बीच में काम करता है और वो के बला प्रशनदाल होता है इसका आर्थ होता है कि द्रेमान के बल एक ही परकारता हो सकता है एक से भी परकारता नहीं होता है अग्ला यदि हम बात करें जो वैदूत पर होता है वहाँ बीच के आवेशों के बीच के माद्यम पर निर्भर करता है यहां इन दोनों पिंडों के बीच कैसा भी माद्यम हो इस पर कुछ भी निर्भर नहीं करता है तो जो यह है यह है माद्यम पर निर्भर नहीं करता है इसके अलावा दो प्रोटोनों के बीच में इसके बाहिए इसके बेंगर दो प्रोटोनों के बीच वैदुत बल गुरुत्वा कर्शन में बल से दस्की गाग 36 गुना बराक होता है यानि कि कुर्टा परशन बल मल अत्यांत चीन बल है चीन बल मतलों कमजोर बल है वदुद बल के तो रहा है और दो इलेक्ट्रोनों के बीच के बीच बैदुद बल गुर्ट्वा कर्शन बल से दस्की गाग 43 गुना बराक होता है इस प्रकार से हम वदुद बल और गुर्ट्वा कर्शन बल को डिफ्रेंशिट कर सकते हैं हमारा अगला टपिक है विद्दु छेत्र तथा विद्दु छेत्र के तेवर था तो सबसे पहले समझेंगे विद्दु छेत्र क्या होता है हमने कोई आविश लिया माल लेते हैं प्रस्क्यों आविश लिया तो हम कहते हैं कि किसी भी आविश के चारो तरफ का वह छेत्र जिसमें कोई दूसरा आवेश अथ्वा परिक्षण आवेश किसी वेदुत बल का अनभाव करता हो क्योंकि यहाँ बल दोपर काल गया हो सकते हैं आकर्षण बल भी हो सकता है परतिकर्षण बल भी हो सकता है तो किसी भी आवेश के चारो तरफ का वह छेत्र जिसमें कोई दूसरा आवेश अथ्वा परिक्षण आवेश किसी वेदुत बल का नभाव करता है उस छेत्र को हम इस वेदुत आवेश का वेदुत छेत्र कहते हैं मालो यहां तक हमने कहा, कोई एक परिक्षन आविश हमने रखा qnor या q0, यहां इस बिंदू तक, इस आविश के द्वारा आरोपित बैदूत बनका अनभब करता है, तो जहां तक यह परिक्षन आविश दूर जाते जाते जहां तक यह इस बनका अनभब करे except at रगाए बर का हम कायेंगे together क्रदाखती है शवार्ष का जो च्रोगा तो अगला आता है कि विद्दुट्ट्ट्ट्र तो हमें परीवाशा समझों अब यहाद किसी विंदू पर विंदू छेत्र कितना अधिक होगा अत्वा कितना कम होगा इसी को हम कहते हैं विंदू छेत्र की तिवरता तो किसी विंदू पर हम कोई भी विंदू लेले मान लेते हैं किसी विंदू पर विंदू छेत्र की जो तिवरता होती है जिसे हम ई से प्रदेशित का अर्त है या का अर्थ है विल्थू छेत्र की तिव्रत लॉब तो किसी आरश के चारों तरफ किसी बिंदू पर विल्दु छेत्र की जो तीब्रता होती है यह वहाँ उस बिंदू पर रखे वे आविश पर इस आविश द्वारा लगाए गए बल यानि कि एफ यह आविश इस पर जितना बल लगाए गए बल तथा इस आविश की निश्पत्ति के बराबर होता है यानि कि इस आविश का जो परिमान है योदि इस से इसमें भाग दे दिया जाए तो हमारे का जो भी निकर के आएगा वह इस बिंदू पर बिंदू छेतर की तीवरता कहलाएगी तो बिंदू छेतर की जो तीवरता है वह एक सदिश राशी है और बिंदू छेतर की दिशा बिलकुर वही होती है जो बल की दिशा होती है तो हम यहां पर निकालना चाहें विद्धु छेत्र की तेवरता तो कैसे निकालेगे हमने का यह विद्धु है इस विद्धु पर विद्धु छेत्र की दिशा क्या होगी प्रस आवशा कि ये धनात्मक है इस परिक्षन आवशा को हमेशा धनात्मक लिया जाता है यहां धनावश इस धन परिक्षन आवशा पर पतिकर्श्वर l adesso करेगा समान आवशा के कार इस पर इधर की और बल लगेगा तो जो विद्दुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कोलाम पर इसकी यह विमा हम निकालना चाहें तो आपको पता है न्यूटन बलका मातरग इसकी विमा होती है M L E-2 कोलाम की विमा होती है A गुणा T हमने तहले भी बताई थी कोलाम क्योंकि आविश्का मतरग होता है और आविश्का हमार पास होता है आगे बढ़ेंगे Q बराबर I into T I बहने वादे के दुधारग इसका मतरग MP अर्यां के A T यादि की समय समय को हमना आपते हैं सिकिंड में इसकी विमा होती है Q कोलाम में ना पाजाता है इसकी हम क्या सकते हैं जो कोलाम है वो A गुणा T इसकी विमा होती ही तो इसकी और गडामी विमा चुछ निकल के आएग Як i. अदुगे एकJust two प्हाद है आ God के एक और गात याइगी तो इक य talented याथी माद कर सकते ही तो संट करें हें इस में काम आले लेते हैं के الخande यहां पर एक बिंदू लिया यहां पर एकाविष हमने यहां कि अब इस विन्दू का नाम मांगे अ ए लिए 10 के आर दूरी पर के क问 अ बिल्दू लेदिया कि इस बिंदू इन्हां मानगे इस पिन्दू का नाम हूं तो हम कैसे ग्याद करेंगे हमने कामाना यहां पर हम एक दूसरा आविश रख लेते हैं Q0 आविश ही रख लेते हैं तो लिखेंगे Q0 आविश रख लगने वाला बल जो बल लगेगा उसका मान आएगा F बराबन 1 upon 4 pi epsilon 0 Q1 यानिकि मुख्याविश Q Q2 यानिकि या गया हमारा परिक्षणाविश Q 0 इन दोरों के बीच की दूरी यानिकि R इसका स्कॉर यह हमारा किसका बाना गया? बल का माना गया बल कि यदि दिशा दिखना चाहें तो यदि यह धनाविश है बल कि दिशा यह होगी यह हमारे बल कि दिशा होगी यानिकि बल A से P की और लगेगा तो हम लिख सकते हैं A से P की और यह बल लगेगा पर हमें दो विद्दू छेतर की तीवता का सुतर गयात करना है तो हम जानते हैं चुकि E बराबर होता है F अपॉन Q0 यह हमने यहां पर निका रहा था E is equal to F1 Q0 Q0 मतलब यहां पर जो भी आवेश रखेंगे उसी का आपको भाग दे देना है तो हमने E बराबर F अपॉन Q0 तो E बराबर F कमान रखेंगे यहां से तो यहां कि 1 अपॉन 4 पाई अपसालन जिरो Q गुणा Q0 बटे आर स्कुरी यह तो हमारा F कमान रखेंगे साथ में 1 अपॉन Q0 और है इस Q0 को लेखेंगे तो एक बटा इस Q0 से यह Q0 कड़ जाएगा तो हमारे पास विद्व छेत्र की तेवता का सुतरा गया इस इकल टू 1 अपॉन 4 पाई अपसालन जिरो Q अपॉन आर स्कुरर यह हमारे पास विद्व छेत्र की तेवता का सुतरा गया अब इसकी दिशा क्या होगी तो हमने कहा था इसकी दिशा बिलकुल वही होती है जो बट की दिशा होती है तो इस विद्व पर जो दिशा होगी हम लिख सकते हैं उसे वह दिशा भी A से P की और हो विद्व छेत्र की दिशा A से P की तब हो हमारा नेक्स रपीक है वैद्व बल रिखाए है Electric Pilt Lines तो परिभाशा कहती है कि वैद्व बल रिखा विद्व छेत्र में खींचा गया वह काल्पनिक वक्र है अर्थार्थ यहा वास्तों में तो ऐसा फिजिकली हमें देखता नहीं है लेकिन इसे हम एक काल्पनिक वक्र के द्वारा प्रदेशित करते हैं कि एक वह काल्पनिक वक्र है जिस पर एक सपंत्र तथा प्रित्रक्रत धनाविश गति करता है तो हम इसे कैसे समझेंगे हमने का कि एक हमने यहां मालेते धनाविश ले लिया अब इसके समीप पर वैदुत बल रिखाएं कैसे बनाएंगे तो इसके लिए क्हां कुरुना तथा प्रिथिकृत धनाविष हम इसके समीत में रखते हैं जिसे मालिते परिक्षण आविश ही है क्यों नो गदरी हमारा धनाक्वल यह धनाविश इस परिक्षण आविश कर ति कर्फ्षण सकार्ण जिसके कारण यहाँ इस दिशा में गती करेगा यदि इस पर इक्षणाविश को इस अस्थान पर रख दें तो यहाँ मुख्याविश इस दिशा में बन लगाएगा जिससे हैं इस दिशा में जाएगा और इसी करकार जैदि इसे यहां रतएया जाए तो यह गेतीरा जाए और यहां रत दिया जाए तो यहां कि इस दिशह में कि हम्या belief तो हमें पता चल गया कि धान आवould बाध रखने विश्क की नम्त बहर के तरफ निकलती है आप जरनाविश मेर देख लेते हमने एक रनाविश ले लिया रनाविश पर कुछ दूरी पर हमने फिर से परिक्षनाविश रख दिया अब की बार परिक्षनाविश इस रनाविश के तरफ आकशिक होता है तो यदि इसे और दूर रखेंगे तो यहां से रहेगा इसी परकार यदि यहां रख देंग तो यहां इस तरीके से गति करेगा यदि यहां रख देंग तो यह इस परकार से गति करेगा तो हम रणावेश पर भी वैदूत बल रखाएं के सकते हैं साथ ही वैदूत बल रखा जब हम खीचते हैं तो उसके किसी विंदू पर खीची गई इस पर्ष रखा इसको हम यहाँ समझेंगे हमने का एक हमारे पस यहाँ एक धनावेश है इससे कुछ दूरी पर अब एक रणावेश रख दिया अब हम यहाँ पर एक परिक्षणावेश रख देते हैं माल लेते हैं मैंने यहाँ पर प्लस Q0 परिक्षणावेश रख दिया अब प्लस Q0 परिक्षणावेश रखा है तो इस Q0 आविश पर दो बल काम करेंगी एक बल तो इसके द्वारा लगाया गया परतिकर्शन बल होगा जो कि इस आविश को दूर बेचने का परियास करेगा दूसरा कुछ दूरी पर रखे वे माहिन्दस आविश द्वारा इस Q0 पर आकर्शन बल लगाया जाएगा जो इसे अपनी और खिंचेगा चुकि दो बल लग रहे हैं एक परतिकर्शन बल इसको इधर ले जा रहा है एक आकर्शन बल इस इधर ले जा रहा है तो इन दोनों बलों का जो परणामी होगा वाद इसके बीच से निकलेगा और थात यहां पर इक्षनावेश इस परकार गती करेगा यहां पर पहुंचेगा यहां पर भी ऐसी दो बल लगेंगे तो जिसके कादर यहां इस परकार से घूंग करके अंत में यहां पर पहुंचेगा इसी परकार जदी इसको नीचे रखा जाए यहां पर तो यह इस रेखा में गती करेगे इधर से इधर कियो तो यहां हमारी यह जो रेखाए है यहां सब हम कह सकते हैं वैदुत बल रिखाई हैं यहां से यहां बहार जा रही है यहां पर यहां अंदर आ रही है वैदुत बल रिखाऊं में वैदुत बल रिखा कि किसी बिंदू पर रहा लेते हैं किसी बिंदू पर खिंची गई इस परश रिखा इस बिंदु पर खिंची गई इस बिंदु पर खिंची गई प्रदिषित करेगी वैदुद बखाएं कि कुछ विखिष्टाओं के वारें बात करेंगी वैदूत बल रिखाओं की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अरेण पर प्रविश्ष करती हैं अगला है हमारा दो बैदुत बल रेखाई कभी एक दुसरी को नहीं काटती है तो नहीं काटती हमने का यह दो बैदुत बल रेखाई ड्रॉप करते हैं एक यह रेक यह मानने थे ये दोनों इस बिंदू पर एक बुस्री को काटती है यह वैदूत बर्रेखा की दिशा ये थी पर इस वाले वैदूत बर्रेखा की दिशा ये थी ये इदर से इदर जा रहे थी हमने का यदि यह इस बिंदू पर काटती है तो हमारा यह नियम कहता है कि वेदूत बन रेखाओं के किसी बिंदू पर कीची गई इसपर्श रेखा वेदूत छेत्र की दिशा को परदशित करती है तो हम इस बिंदू पर इसपर्श रेखा कीचते है तो जब इस रेखा के अनुदिश इसपर्श रेखा कीचते है तो ये इस परकार से आएगी यहाभी इस बिंदू पर वेद्दुचित्र ये की दिशा को भी प्रविशित करेगी एक ही बिंदू पर वेद्दुचित्र की कभी भी दो दिशाएं संभव नहीं दो दिशाएं क्यों संभव नहीं है उसका कारण है वैदुद छेत्र एक सदिश राशी है तो सदिश राशी पर यदि कोई सदिश राशी हो एक ही बिन्दू पर यदि दो सदिश काम कर रहे हो तो उनका जो परिणामी निकलेगा उसकी किवर एक ही दिशा वोगी तो अर्थात जिदि दो वेदुत छित्र किसी एक बिंदू पर पहुंचते भी हैं तो वेदुत बन रेखाएं तो इस परकार से अज़ियर्स करेंगी कि वो कभी वी एक दूसरे को नही गाटे हम क्या सकते हैं कि दो वैदूत बल के confidence को नहीं काड़ती हैं चुकि उनके कटा मिंदो पर दो पर्श्य रेखाइं की चीज़ को दो दिशाओं को परस्यद करेंगे जो कि संभाव नहीं है अगला हमारा इसकी विशिष्टा है कि वैदुत बर रेखा यदि हम इस परकार से बनाएं एक धनाविश और एक रेनाविश तो इनके बीच में जो वैदुत बर रेखा सीधी चले की वो इस परकार से चले की धन्श शुरू के रेखा समाप होगी यहा कि यहां से हमें यह प्रपरटी पता चालती है कि वैदुत बडर रेखाएं गमभाई में के पर्यास करती है जिससे में पता चालता है । अग्णी विशिष्टा हमारी है वह विश्ष्टा है कि हम मालने तहीं यहां पर एक यह धारामिश बना दिया हमने और एक यह धारामिश बना दिया हमने यहां पर हमने का वेदूत बल रिखाएं इस तरीके से चल रही है धन से रड़ की तरब धन से रड़ की तरब दो वेदूत बल रिखाएं दो समीप और थी वेदूत बल रिखाएं एक दूसरे पर प्रतिकर्शा बल आरुतित करती है यह हम कह सकते हैं कि दो वेदूत बल रिखाएं एक दूसरे को धकेल दूर धकेलने का प्रियास करती है यहां वेदूत बल रिखाएं चाहेगी कि यह वाली वेदूत बल रिखाएं इधर खेसक जाए आर यहाँ वाली वैदुत बल रिखा चाहेंगी, कि यह वैदुत बल रिखा उपर किसरी जाए इनके इस गूल से हमीं पता चालता है कि समान आविशो पर प्रतिकश्वर्ण बल काम करता है इस प्रकार से हमने वैधूद बल रेखांक की कुछ विश्रीषता यां बताई हैं यहाँ वैधूद बल रेखांक की विश्राणा काफी important टॉपिक है और बोर पर लेक्षा में कभी एक number के छोटे question में वैदु दुबल रिखाओं की विशिस्त्रों को कुछ लिया जाता है तो आप इसे जरूर तयार कीजिए हमाना लिएक अपिक है विदुत दीध्रू तथा विदुत दीध्रू अगोम सबसे पहले समस्ते में विद्धु दीधु क्या होता है इसी इंग्लिश में इलेक्टिक डैकोन कहा जाता है विद्धु दीधु का आर्थ है जब समान परिमान के विप्रीत आविश एक दुसरे से अल्पदूरी पर रखे जाएं तो इस देवस्था को हो कहते हैं विद्धु दीधु दीधु इसका आर्थ हुआ कि जब समान परिमान मालिके यहां पर भी एक क्यू परिमान का विश है इससे कुछ दूरी पर एक क्यू परिमान का आविश है अंतर क्या है यह आविश धनात्मक है तो यह आविश रनात्मक है तो हम कहते हैं कि यह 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 य कि एक ब्रदबारे से परी बाशा बोल रहे हैं जब समान परिमान के बिद्रीत आविश्ट यानि कि एक धनात्मक होना चाहिए एक दूसरे से अलपदूरी पर रखें यानि कि टूल का माँ जितना हो से ते कम से कम होना चाहिए तो इस दिवस्ता और इस एर्जमेंट को हम कहते हैं, अब आताती है, ये विद्धूत दीदू कितना, शकति शाली होगा, यह इन आविशू इन पर रहेगा और इनके बिचकी दूरी पर रहेगा तो कोई विडू दीद्रू कितना शक्तिशाली है अज़ग कितना कमजोर है इसके लिए हम बात करते हैं विडू दिद्रू अग्वन की तो विडू दीद्रू अग्वन को हम small pc निरूपित करते हैं जयसे हम small pc निरूपित करेंगे किसी विद्दुत्धीद्रू का विद्दुत्धीद्रू आभूं यानिके पी उन दोनों आवेशों में से किसी भी एक आवेश का परिमान दोनों आवेश तो हैं लेकिन किसी भी एक आविश्च का परिमान लेड़ेंगे यह मानने लेज़ां तथा दोनों आविशों के बीच की दूरी जो कि यहां क्या है वहरत के गुणनफल के यानकि दूरी के आविश्च के साथ गुणनफल के भराबर होतर है दवारे से कह रहे हैं किसी विद्धुद्ध दीद्रू का विद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्धुद्ध इसकी दिशा इसकी दिशा हमेशा विद्धु छेत्र की दिशा के विप्रीद होती है आपको पता होगा विद्धु छेत्र धन से रिखा बाहर निकलती है रिन पर प्रविश करती है लेकिन जो विद्धू दिधू आगुण की जो दिशा होगी वहाँ जो पी की जो दिशा होगी वहाँ हमेशा रण आविश से धन आविश की तरफ होगी इसकी दिशा रण आविश से धन आविश की और होती है अब हमें सुत्र पता चल गया P बराबर Q गुणा 12 हम जानते हैं विद्धु दिद्रु आगों P बराबर हो गया Q गुणा 12 तो मैं हम इसे लिख सेते हैं P is equal to 2Q L यह हमारा इसका सुत्रा है तो मात्रक क्या होगा मात्रक Q का मात्रक कुलाम L यानि के दूरी-दूरी का मात्रक मीटर तो में दिद्धु दिद्रु का आगों का लिए मात्रक को का होगा कुलाम मीटर आप चाहें इसकी विमा भी निकाल सकते हैं गुलाम की विमा अभी आमने पीछे निकाली थी इसकी वह होती है ए मुणा थी और मीटर की विमा होती है L तो यह तिक्रम से लिखें है M L T के अंदूरा रख रहा गया L इंटू T इंटू यह इसकी विमा भी निकाल सकते हैं तो इस परकार से हम विद्धी दूरू को समझ सकते हैं दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आ रहे हों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा साथ ही मुझे पूरी विश्वा से कि आपने अब तक सब्सक्राइब कर लिया होगा यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस भी कीजिएगा जिससे मेरे दोरा बनाएगे वीडियो की notifications आप तक जल्द से जल्द पहुंसर को साथ ही यदि आपको मेरे दोरा समझाएगे वीडियो में कहीं कोई बास समझ में नहीं आती है तो आप उसे comment box में जरूर लिखिए जिससे मैं उसको और सबल भासा में और अच्छी तरीके से अगले वीडियो में समझा सकूँ धन्यवाद